हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं मुकेश कुमार अग्रवाल आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Deepak Education Hub पर। त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग यानी कि सम applications of trigonometry की जो हमने एक सीरीज स्टार्ट की है आज से, जो कि RBSE 10th class और NCERT 10th class दोनों ही में एक महत्वपूर्ण टॉपिक है trigonometry का। RBSE में इसका चैप्टर 8 है और NCERT में इसका चैप्टर 9 है। इसके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो हैं मैं आपको सोल्व करवाऊंगा। आप उनको पूरा वीडियो देखें, पूरा ध्यान समझें और ये ना देखें कि क्वेश्चंस को आप रटना पड़े आपको। आपको उस क्वेश्चंस के पैटर्न को समझना है कि कोई क्वेश्चन किस टाइप का हो तो उसे कैसे सोल्व किया जाए, क्योंकि क्या होता है कि अलग-अलग बुक्स के अंदर क्वेश्चन वही रहते हैं, केवल उनकी संख्याएं वगैरह चेंज कर दी जाती हैं। तो आप उनके पैटर्न को समझें। तो आज हम ले रहे हैं RBSE 10th class की बुक में से क्वेश्चन नंबर 15 ले रहे हैं। आप ध्यान से देखें कि एक स्तंभ है, एक टावर है, उस टावर के शिखर को भूमि पर स्थित किसी बिंदु से देखने पर उसका जो उन्नयन कोण है यानी एंगल ऑफ एलिवेशन वो 15 डिग्री है और टावर की ओर 100 मीटर चलकर फिर से शिखर को देखने पर उसका एंगल ऑफ एलिवेशन यानी कि उन्नयन कोण 30 डिग्री हो जाता है। और हमें इसकी Height फाइंड करनी है, स्तंभ की ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले इन क्वेश्चनों को सोल्व करने के लिए हमें डायग्राम बनाना होता है, क्योंकि डायग्राम जब तक सही नहीं बनेगा तब तक ये क्वेश्चन सोल्व नहीं हो सकता है। तो हम डायग्राम बनाते हैं। ए बी एक परपेंडिकुलर है जो उसकी Height है टावर की, बी सी डी ये भूमि है, ज़मीन है या अर्थ है, और इस पर कोई पॉइंट डी है। उस डी से हम शिखर यानी टॉप जो है टावर का ए, उसको हम देखते हैं तो एंगल हमारा 15 डिग्री एंगल ऑफ एलिवेशन है। और डी से हम जब टावर की ओर जाते हैं पॉइंट सी तक 100 मीटर, तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो 30 डिग्री हो जाता है शिखर का। तो ये हमने डायग्राम बना लिया है, आप डायग्राम समझें। इसमें लेट Height ऑफ टावर यानी कि जो स्तंभ की ऊंचाई है ए बी, वो हमने एच मीटर मान ली है, और जो बी सी है वो उस distance को हमने एक्स मीटर सपोज कर लिया है। इन क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम राइट ट्रायंगल का यूज करते हैं, और इसके लिए कौन सा रेशियो लगेगा trigonometry का, कौन सा अनुपात लगेगा, उसके लिए आप जो पिछले वीडियो में दिए हुए हैं trigonometry के उनको देखें आप। तो यहाँ पे हम करते हैं in right triangle A B C, बी पे 90 डिग्री एंगल है। अब ए बी सी लेंगे तो इसमें ए बी परपेंडिकुलर है, बी सी इसका बेस है और एंगल जो है वो 30 डिग्री है एक्यूट एंगल। तो इसमें लगेगा हमारा परपेंडिकुलर और बेस पी अपॉन बी, यानी कि लंब बटे आधार, ये अनुपात आता है टेन में, तो tan thirty degree equal A B upon B C. और उसके बाद टेन थर्टी, थर्टी डिग्री की जो वैल्यू है हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं, वो होती है one upon root three equal A B H metre है और बी सी एक्स मीटर है, एच अपॉन एक्स हो गया। अब इसको हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो हम क्या करेंगे, एक्स को वन से करेंगे तो एक्स आ जाएगा और रूट थ्री को एच से करेंगे तो root three H, it means X की वैल्यू आ गई X equal root three H metre, ये इक्वेशन वन हो गई। अब हम राइट ट्रायंगल लेंगे। Now in right triangle A B D, समकोण त्रिभुज ए बी डी में तो हम देखेंगे कि ए बी परपेंडिकुलर लंब है, बी डी आधार यानी कि बेस है, तो टेन लगेगा, tan fifteen degree equal A B upon B D, लंब अपॉन आधार। तो टेन फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू हमें देखी क्वेश्चन में कितनी है, टू माइनस रूट थ्री हम पुट कर देंगे, इक्वल जो ए बी है वो एच मीटर है और बी डी हो गया X plus hundred. Putting the value of X, X का मान रखने पर एक्स की वैल्यू हम ऊपर निकाल चुके हैं रूट थ्री एच, ये हम पुट कर देंगे तो ये बन जाएगा two minus root three equal H upon root three H plus hundred. अब टू माइनस रूट थ्री के अपॉन वन मान लेंगे और इसको हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू माइनस रूट थ्री को पहले हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं root three H plus hundred से, तो इनको हम दोनों को ब्रैकेट में लिख दिया है, टू माइनस रूट थ्री एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में इंटू में लगा दिया हमने root three H plus hundred और इक्वल में एच को वन से मल्टीप्लाई किया तो एच, ये हमने कर दिया क्रॉस मल्टीप्लाई बाई सी, यानी कि वज्र गुणा करने पर। अब इन दोनों ब्रैकेट्स को हम सोल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहले टू से इंटू करेंगे, तो टू से इंटू करने पर क्या आएगा, टू को रूट थ्री एच से करेंगे तो टू रूट थ्री एच हो गया है, प्लस टू को हंड्रेड से किया तो टू हंड्रेड हो गया है, फिर हमने माइनस रूट थ्री को रूट थ्री एच से किया तो माइनस का थ्री एच हो गया है, और माइनस रूट थ्री को हंड्रेड से करेंगे तो माइनस का हंड्रेड रूट थ्री हो जाएगा और इक्वल में आ जाएगा एच। हम देख रहे हैं कुछ यहाँ पे टर्म्स एच में है, कुछ बिना एच की हैं, तो हम एच वाली टर्म्स एक तरफ कर लेते हैं और बिना एच वाली एक तरफ कर लेते हैं। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, आप देख रहे हैं हमारे पास हो गया टू रूट थ्री एच, फिर आ गया हमारे पास माइनस का थ्री एच, और इस एच को आर एच एस से एल एच एस में ले आए तो माइनस का एच हो गया, और इक्वल में जब लेके जाएंगे तब देखेंगे जो माइनस का टू हंड्रेड है उसको उधर ले गए तो आपका हो गया है ये टू हंड्रेड प्लस का है, ये जाके माइनस का हो गया है, और जो हंड्रेड रूट थ्री माइनस का था ये आगे प्लस का हो गया, तो क्या बन गया hundred root three minus two hundred. ये हमारा बाई ट्रांसफर पैक है, यानी पक्षांतरण करने पर। अब क्या करना है आपको, देखें आप इधर एल एच एस में देखिए आपके पास माइनस का थ्री एच भी है और माइनस का वन एच है, तो ये माइनस का फोर एच हो गया, तो क्या बन गया two root three H minus का four H equal hundred root three minus two hundred. अब इसमें हम कॉमन लेते हैं तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे कॉमन जो हमारे पास आ गया है वो आ गया, कितना आ गया देखो हमारे पास आ गया है एक तो एच आ गया है और एक टू आ गया है, टू एच बाहर कॉमन आ गया, अंदर क्या बच गया रूट थ्री माइनस टू, क्योंकि दो कॉमन लीजिए दो दूनी चार, तो यहाँ पे दो आ गया, तो हमारा आ गया root three minus two equal. इधर देखें तो इधर आप देख रहे हैं सौ कॉमन आ जाएगा, तो सौ का डिवाइड करेंगे तो रूट थ्री आ जाएगा, माइनस में सौ दूनी दो सौ तो दो आ जाएगा, तो रूट थ्री माइनस टू। अब देखें दोनों साइड्स में जो रूट थ्री माइनस टू है ये मल्टीप्लाई में है तो ये कैंसिल हो जाएगा रूट थ्री माइनस टू। अब आगे क्या बचेगा टू एच इक्वल में हंड्रेड बचेगा। फिर आगे चलेंगे नेक्स्ट स्टेप में तो H equal hundred upon two, तो हमारे पास आ गया इसका टू से डिवाइड करने पर हंड्रेड को फिफ्टी, तो एच इक्वल आ गया फिफ्टी। तो हमारे पास जो हाइट ऑफ टावर है, जो स्तंभ की ऊंचाई है, वो हमारे पास आ गई है पचास मीटर, जो कि इसका आंसर है। तो आप इसी तरह से जो और क्वेश्चंस हो सकते हैं आपकी बुक में होंगे और NCERT में होंगे। इसके अलावा जो आपकी दूसरी बुक्स आती है आर डी शर्मा वगैरह की, उसमें काफ़ी क्वेश्चन होते हैं इस तरह के, तो आप वो सोल्व करके देखें आपको पैट-, इसी पैटर्न का उपयोग करते हुए। अब हम क्वेश्चन लेते हैं RBSE की बुक से हम क्वेश्चन ले रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 19 चैप्टर 8 का है, और इसमें हम देख पा रहे हैं इसमें क्या है कि एक भवन है, एक बिल्डिंग है जो सेवन मीटर हाई है और उसके सामने एक टावर है और उस टावर की हाइट हमें फाइंड करनी है। बिल्डिंग का जो टॉप है उस टॉप से जो टावर का टॉप है उसको देखने पर जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो 60 डिग्री है, और जो बॉटम है टावर का अगर उसे देखते हैं हम बिल्डिंग के टॉप से तो वो एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा कि वो नीचे है। देखिए जब ऊपर वाली चीज़ को देखते हैं, ऊंची चीज़ को देखते हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन उन्नयन कोण बनता है। तो इसमें आप देखें ये टावर का जो टॉप है वो बिल्डिंग के टॉप से ऊंचा है तो ये एंगल ऑफ एलिवेशन है, लेकिन टावर का जो बॉटम है वो बिल्डिंग के टॉप से नीचे, इसलिए यहाँ पे क्या बनेगा, हमें अपना आंखें झुकानी पड़ेंगी, इसलिए यहाँ पे बनेगा एंगल ऑफ डिप्रेशन यानी कि अवनमन कोण, जो कि 45 डिग्री है, 45 डिग्री। ये क्वेश्चन है और हमें फाइंड करना है इसके अंदर कि टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, यानी हाइट ऑफ टावर हमें फाइंड करनी है। ये क्वेश्चन है। अब इसी के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, आपको डायग्राम बनाना है। डायग्राम का सही बनना बहुत ज़रूरी है। ए बी हमने एक बिल्डिंग ली है जो सेवन मीटर हाई है और इसके सामने हमने एक, एक लाइन और खींची है सी डी, ये टावर है जिसकी Height हमें फाइंड करनी है, उसको हमने एच मीटर मान लिया है। अब जो ए, जो टॉप ऑफ बिल्डिंग है उस पर हम खड़े हो गए हैं। यहाँ से हमने देखा है टॉप ऑफ टावर डी को, तो ए डी हो गया, और फिर देखा है हमने बॉटम ऑफ टावर सी को, तो ये ए सी लाइन खींच दी हमने। और इसका एंगल देने के लिए हमने बी सी के पैरेलल एक लाइन खींची ए ई। तो आप देख पा रहे हैं कि जो angle D A E angle of elevation है 60 डिग्री हो गया है, और जो angle E A C angle of depression है ये हो गया है 45 डिग्री। अब देखिए आप ई ए सी बी ये अल्टरनेट एंगल है, एकांतर कोण जेड की शेप में है, तो एंगल ए सी बी ये भी हमारा 45 डिग्री का हो गया है। और हमने height of tower H metre मानी है सी डी, और बेस जो है वो बी सी, वो उसको हमने एक्स मीटर माना है। बी सी के सामने ये ए ई है तो ये भी कितना हो जाएगा, एक्स मीटर हो जाएगा। ये हमारे इस क्वेश्चन का और जो डायग्राम है उसका पूरा पूरा एक्सप्लेनेशन हो गया है, स्पष्टीकरण। अब इसको हम सोल्व कैसे करते हैं, तो देखिए in right triangle A B C, समकोण त्रिभुज ए बी सी लेंगे तो ए बी परपेंडिकुलर लंब है, बी सी बेस आधार है और एंगल 45 डिग्री है, तो टेन लगेगा इसके अंदर। आप देख लें लाल बटा कक्का वाली टेबल थी या पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले वाली टेबल आप देख लें, पूरे पिछले वीडियो में दे रखी है मैंने, आप समझें उसको, लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो tan forty five degree equal A B upon B C. अब टेन फोर्टी फाइव की जो वैल्यू होती है वो वन अपॉन वन होती है, वन और इक्वल में आ गया हमारे पास में एच, जो Height है इसकी बिल्डिंग की वो सेवन मीटर है, तो सेवन अपॉन में एक्स। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स को वन से करेंगे एक्स से जाएगा, सेवन को वन से करेंगे सेवन, तो एक्स इक्वल हो गया सेवन मीटर। ये आ गया हमारे पास एक्स की वैल्यू, इक्वेशन वन आ गई। अब क्या लेंगे हम, अब ट्रायंगल ले लेंगे हम D A E, right triangle है, डी ए ई, ई पे नाइन डिग्री का एंगल है। डी ए ई लेंगे तो इसमें डी ई परपेंडिकुलर है और जो ए ई है वो बेस है। डी ई आप देखें साफ दिख रहा है कि एच माइनस सेवन मीटर होगा और ए ई जो कि एक्स मीटर होगा, तो इसमें लगेगा tan sixty degree equal D E upon A E. फिर हमने टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू पुट करी, रूट थ्री अपॉन में वन हमने मान लिया है। ये टेबल बनाना मैंने सिखाया था पिछले वीडियो में, आप देखें। और root three upon one equal में H minus seven upon X, putting the value of X, X की वैल्यू हम ऊपर निकाल चुके हैं सेवन मीटर हमने पुट कर दी, तो root three upon one equal H minus seven upon में सेवन। अब इसको हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो एच माइनस सेवन को हमने वन से इंटू कर दिया तो एच माइनस सेवन आ गया, इक्वल में सेवन जो अपॉन में है तो रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन रूट थ्री, ये बाई सी है, मैंने बाई क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया वज्र गुणा करने पर। इसके बाद एच की वैल्यू एक तरफ, बिना एच वाले जो टर्म्स हैं वो एक तरफ, तो माइनस सेवन उधर जाएगा आर एच एस में, तो ये प्लस का सेवन हो जाएगा, तो एच इक्वल हो गया seven root three plus seven. इसके बाद दोनों में हम देख रहे हैं सेवन कॉमन आ रहा है, तो एच इक्वल सेवन बाहर कॉमन ले लिया और अब ब्रैकेट में बच गया है root three plus one. Root three की वैल्यू हम जानते हैं वन पॉइंट सेवन थ्री टू। ध्यान रखिए कुछ बुक्स में इतना ही जो सोल्व करके छोड़ दिया जाता है, आंसर दे दिया जाता है, लेकिन हम पूरा सोल्व कर रहे हैं। रूट थ्री की value one point seven three two हमने पुट करी तो एच इक्वल हमारे पास हो गया सेवन ब्रैकेट में one point seven three two plus one था, तो वन के आगे हम पॉइंट लगा के जीरो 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 लिखेंगे।
The current time is 1500.
अब इनको हम क्या करेंगे आपस में जोड़ देंगे तो हमारे पास हो गया है H equal seven into bracket में हो गया two point seven three two और इसको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो सेवन से, तो एच इक्वल कितना हो जाएगा हमारा, देखो सात दूनी चौदह, चार आ जाएगा, सात इक्कीस, एक बाईस, दो ऊपर टू लगेगा, फिर हमारे पास हो गया सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और टू उसमें करेंगे ऐड करेंगे तो फिफ्टी वन वन आ जाएगा, पॉइंट लगा देंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, उसमें फाइव हम ऐड कर देंगे तो नाइनटीन, तो nineteen point one two four metre ये हमारे पास आ गई है हाइट ऑफ टावर, यानी कि जो स्तंभ की ऊंचाई है वो एच इक्वल यानी सी डी इक्वल हमारे पास आ गई है उन्नीस पॉइंट एक दो चार मीटर। तो आशा करता हूँ कि आपको दोनों क्वेश्चन समझ में आए होंगे। आप इनके आधार पे जो और क्वेश्चंस हैं उनको आप सोल्व करें, और अगर फिर भी कोई समस्या आती है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे लिखें, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपको लगातार वीडियो भेजता रहूँगा। आज का वीडियो का जो क्वेश्चन है वो ये है कि पूरे वीडियो में मैंने ट्रायंगल कितनी बार बोला है। क्वेश्चन में जो मैंने ट्रायंगल बोला है उसको आप शामिल नहीं करना है, केवल जो दोनों क्वेश्चन मैंने समझाए हैं आपको, इन दोनों क्वेश्चंस को सोल्व करने में मैंने ट्रायंगल कितनी बार बोला है ये आपको बताना है। जल्दी जल्दी मुझे व्हाट्सअप करिए ताकि आपका नाम अगले वीडियो में आ सके। धन्यवाद।
Subscribe the channel and press the bell icon to get latest videos notification. Like, share and comment.